Welcome back to our YouTube channel. आज हम बात करेंगे 2021 Maruti Suzuki Ertiga VXI CNG variant के बारे में। गाइस, मार्केट के अंदर एकमात्र एक ऐसी गाड़ी है जो 11 लाख रुपए के बजट में सेवन सीटर तो मिलती ही है, साथ में कंपनी फिटेड सीएनजी भी मिल जाती है। आज मैं बताऊंगा कि ये गाड़ी कितनी प्रैक्टिकल है। इस गाड़ी के अंदर आपको मिलता है 1.5 litre four cylinder petrol refined engine, जो कि 92 bhp की पावर व 122 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। दो एयरबैग, ABS, EBD जैसे फीचर्स भी मिल जाते हैं। गाइस, सबसे पहले हम बात करेंगे इस गाड़ी के एक्सटीरियर की। एक्सटीरियर में सबसे पहले बात करेंगे हम इसके फ्रंट प्रोफाइल की। फ्रंट प्रोफाइल में आप जैसे ही देख रहे होंगे, क्रोम फिनिश के साथ ग्रिल मिल जाती है, जिसमें बीच में सुजुकी maruti सुजुकी का लोगो मिलता है। और साइड में आएंगे तो साइड में आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाते हैं और हाई बीम के लिए हेलोजन हेडलैम्प मिल जाते हैं। और उसके बगल में है इंडिकेटर। और थोड़ा नीचे आएंगे तो नीचे फॉग लैम्प का ऑप्शन दे रखा है। इस वेरिएंट में फॉग लैम्प नहीं मिलता है, लेकिन आप बाहर से लगवा सकते हैं। कुछ इस तरह से इसका लुक आता है फ्रंट प्रोफाइल का। अब हम चलेंगे इसकी साइड प्रोफाइल पे। सबसे पहले बात करेंगे इसके टायर साइज की। जो इसका टायर साइज है आर फिफ्टीन का टायर दे रखा है। फ्रंट टायर में डिस्क ब्रेक हैं और रियर में ड्रम ब्रेक हैं और ये एलॉय में नहीं मिलता है। और गाड़ी की लेंथ की बात करें तो चार हज़ार तीन सौ पंचानवे एम एम इसकी लेंथ है और इसकी विड्थ है सत्रह सौ पैंतीस M M. O R V M body colour मिल जाते हैं और ओ आर वी एम पे आपको मिल जाता है इंडिकेटर। और O R V M electrically foldable हैं, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल भी हैं। और ये रहा बॉडी कलर डोर हैंडल।
और ऊपर में एक एंटीना दे रखा है। अब चल अब चलते हैं बैक प्रोफाइल की तरफ। बैक प्रोफाइल में ऊपर आप देख रहे होंगे हाई स्टॉप माउंट लैंप मिल जाती है और इसमें आपको डिफॉगर और रियर वाइपर नहीं मिलता है। अब देखिए इसकी बैकलाइट को, बैकलाइट भी काफ़ी अच्छी लग रही है, बहुत ही सुंदर बनाई है और पीछे इंडिकेटर भी है। और ये रहा आपका बीच में maruti सुजुकी का लोगो। और नीचे आप बम्पर पे आएंगे, बम्पर पे दे रखे हैं चार पार्किंग सेंसर और दो रिफ्लेक्टर। देखिए ये रहे रिफ्लेक्टर। अब कर लेते हैं इंटीरियर की बात। ये रही की, की में दिए हैं दो बटन लॉक अनलॉक करने के लिए। इसमें दो की मिल जाती हैं आपको, लेकिन अभी फ़िलहाल एक की है। चलिए ये खोल लिया गेट। और गेट देखिए जो इस पे सारे कंट्रोल गेट पे दे रखे हैं। और गेट देखिए बहुत ही बड़ा गेट है और वाइड खुलता है। और इस गेट पे जो है सारे कंट्रोल, पावर विंडो कंट्रोल दे रखे हैं, ये देखिए। और ये जो है फ्रंट जो ड्राइवर साइड का पावर विंडो है वो वन टच डाउन है, वन टच अप नहीं है। और इसी में जो है आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल जो ओ आर वी एम है यहीं से कर सकते हैं। और इसी यहीं से जो है आप इलेक्ट्रिकली फोल्ड भी कर सकते हैं ओ आर वी एम को, ठीक है। और यहीं से आप लॉक भी कर सकते हैं। नीचे देखिए बोतल होल्डर दे रखा है और स्पीकर दे रखा है। अब चलिए इंटीरियर की बात कर लेते हैं। सबसे पहले सीट की बात करते हैं। सीट हाइट, हाइट एडजस्टेबल नहीं है, जो कि ये बस एक कमी खलती है, बाकी तो थाई सपोर्ट वगैरह बढ़िया है, बिंदास है। और ये बैठ गए हम गाड़ी के अंदर। और ये देखिए इसमें टेलीफोनिक जो है कंट्रोल दे रखे हैं यहीं पे। और ये देखिए यहाँ पे मोड वगैरह, रेडियो के मोड वगैरह चेंज कर सकते हैं, वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं। और ये देखिए ब्लूटूथ हो गया और यहीं से कॉल रिसीव कॉल काट सकते हैं, ठीक है। और ये देखिए साइड में, देखिए साइड में बटन दे रखा है फ्यूल को स्विच करने के लिए, C N G to petrol, petrol to C N G. और उसके जस्ट बगल में दे रखा है हेडलाइट को एडजस्ट करने के लिए कि बीम कितनी दूर जानी है कितनी दूर नहीं जानी। डुअल टोन में आपका पूरा वो मिल। अब आते हैं एम आई डी के ऊपर। एम आई डी एनालॉग मीटर है और ये दिया है आर पी एम मीटर और, और बगल में दिया है स्पीडोमीटर। ये दोनों एनालॉग हैं और बीच में दिया है आपका डिजिटल स्क्रीन छोटी सी दी है। इसमें आपको पेट्रोल और सीएनजी का जो है कितना बचा है पेट्रोल और सीएनजी कितनी बची है वो सब इंडिकेशन देता है और गियर अप डाउन का भी इंडिकेशन देता है।
और ये देखिए डुअल टोन में रहा इसका डैशबोर्ड, बहुत ही प्यारा लुक है और ज़्यादा बड़ा नहीं है लेकिन फ्लैट है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, सामान आराम से रख सकते हैं। ये रहा आपका इंफोटेनमेंट सिस्टम, टू डेन का है ये, इसमें रेडियो दे रखा है और ये लगता है जैसे टच हो लेकिन टच नहीं है ये। इसमें आप यूएसबी से कनेक्ट कर सकते हैं। और ये रहा आपका हैजार्ड लाइट का बटन और नीचे आएंगे तो मैनुअल एसी कंट्रोल दे रखे हैं। और नीचे देखिए ये रहा बारह वोल्ट का सॉकेट और ये रहा यूएसबी और ऑक्स का सॉकेट, ये देखिए। और नीचे कुछ स्पेस दे रखा है मोबाइल होल्ड करने के लिए। और ये देखिए इसके साइड बगल में दे रखे हैं दो कप होल्डर जो कोल्ड हैं, और क्योंकि ठंडा आप कोल्ड ड्रिंक वगैरह ठंडी कर सके रखे, ठीक है। बहुत बढ़िया सिस्टम ये दे रखा है। और ये रही गियर नोब और ये देखिए ये रहा यहाँ पे वैसे I R V M होना चाहिए था लेकिन भैया ने वो लगवा रखा रियर कैमरा। इसके पीछे है day night adjustable rear view mirror, okay. और ये देखिए ऊपर दे रखी है लाइट और बगल में देखिए ये टिकट होल्डर दे रखा है ड्राइवर साइड और ये दे रखा है वेंटी मिरर जो कि को ड्राइवर साइड है। और जो है ये देखिए, अब बात करें ग्रैब हैंडल की, ये ऑटो फोल्डेबल ग्रैब हैंडल है। गाइस एक चीज़ बताना मैं भूल गया, जो इसमें इंफोटेनमेंट सिस्टम दे रखा है इसमें आपको मिल जाते हैं चार स्पीकर, क्वालिटी भी इनकी बढ़िया है और बहुत ही अच्छा साउंड देते हैं। चलिए अब रियर सीट पे बैठ के देखते हैं कितना स्पेस है रियर सीट में। ये हम आ गए हैं रियर सीट पे और ये बैठ गए। और ये देखिए चार उंगलियों का स्पेस रह रहा है, मैं आराम से बैठ पा रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और ऊपर दे रखी है एसी और जस्ट बगल में दे रखा है एसी कंट्रोल। ये देखिए यहीं से आप एसी की स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। और ये देखिए ग्रैब हैंडल, ये भी फोल्डेबल है। और फ्रंट सीट में जो हो गया आपका हेडरेस्ट हैं वो एडजस्टेबल हैं और ऐसे ही आपको बैक सीट पे भी मिल जाएंगे। रियर सीट में भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए हैं और ये बीच में दे रखा है आर्म रेस्ट, लेकिन इसमें कप होल्डर नहीं दे रखा है। यहाँ कप होल्डर रहता तो और अच्छा रहता। वैसे तो बीच की सीट पे जो है तीन लोग आराम से बैठ जाएंगे, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा मुश्किल हो सकती है, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। ऊपर देखिए ये भी लाइट दे रखी है और ये रियर में भी आपको 12 वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। अब आ गए हम पीछे जाने के लिए, जो लास्ट की सीट रो है उस पर जाने के लिए इसके हैंडल को ऊपर करेंगे जिससे कि ये फोल्ड हो जाएगी और यहाँ आराम से पीछे पहुँच सकते हैं। और ये देखिए पीछे की सीट है, इस पे जो है आराम से तीन बच्चे तो आराम से बैठ सकते हैं, लेकिन एडल्ट सिर्फ दो ही बैठ सकते हैं। थाई सपोर्ट बहुत अच्छा है और देखिए पीछे ही वाटर होल्ड बॉटल होल्डर दे रखा है। पीछे के भी जो है हेडरेस्ट हैं, एडजस्टेबल हैं और पीछे जो ग्रैब हैंडल हैं वो नॉर्मल दे रखे हैं, ये फोल्डेबल नहीं है। यहाँ बैठने पे जो यहाँ पे बैठेगा उसको थोड़ा सा भी सफोकेशन नहीं होगा, आराम से जो है बाहर देख सकता है। मिरर साइज जो है बहुत बड़ा दिया है, ठीक है। ये दोनों सीट फोल्ड हो जाती हैं। चलिए आप पीछे दिखाते हैं आपको बूट इसका कितना है, नॉर्मल बूट। चलिए ये देखिए बूट खुल गया। नॉर्मल बूट है, 209 लीटर का बूट है और ये ट्रे लगी है, नीचे इसके सिलेंडर है, ठीक है। अगर चारों सीट को हम फोल्ड कर देंगे, ये वाली सीट और आगे वाली सीट, तो लगभग 800 लीटर का बूट मिल जाएगा। और अगर दो लोग सफ़र कर रहे हैं तो जितना सामान हो आराम से चारों सीट फोल्ड करके रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसको बेड भी बना सकते हैं, आराम से लेट भी सकते हैं वहाँ पे।
गाइस बाकी तो गाड़ी सेम ही है जैसी पहले आती थी और इसकी ज़्यादा हाई डिमांड है, इसलिए ये मार्केट में शॉर्ट चल रही है, लगभग एक साल की वेटिंग चल रही है। तो गाइस अगर आप ertiga लेना चाहते हैं, सीएनजी गाड़ी लेना चाहते हैं अगर, तो ertiga ही एक ऐसा ऑप्शन है जो सेवन सीटर भी है और सीएनजी भी है और गाड़ी एकदम मस्त है, स्पेसियस है, कोई दिक्कत नहीं है और सीएनजी भी है, पेट्रोल भी है। सीएनजी पे इसका माइलेज है 26। आपको वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताइए कमेंट सेशन में और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे आने वाली वीडियो आपको टाइम से मिलती रहे। वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद।